अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में आपके लिए आपकी डिमांड पर Infosys जैसी बड़ी कंपनी की तरफ से ऑन स्पॉट ऑफर लेटर की एक बेहतरीन जॉब अपॉर्चुनिटी लेकर आया हूँ। अगर आप Infosys के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर रहे हैं बट रिस्पांस नहीं आ रहा है, फिर ये अपॉर्चुनिटी आपके लिए है। आप टेंथ फरवरी को यहाँ पर सीधे वॉक इन कर कर अपना इंटरव्यू स्केड्यूल कर सकते हैं। यहाँ पर Infosys हायर कर रहा है मल्टीपल आईटी स्किल्स के लिए, ठीक है। वीडियो पूरा ज़रूर देखें, एलिजिबिलिटी समझिए। अगर आपको कुछ भी डाउट है रिलेटेड टू Infosys में कितने राउंड ऑफ इंटरव्यू होते हैं, क्या क्वेश्चंस पूछते हैं, अप्लाई करने के बाद कितने दिन में रिस्पॉन्स आता है, सो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने Infosys का डिस्कशन ग्रुप का लिंक दिया है, आप वो ग्रुप ज्वाइन कर कर अपने सारे डाउट क्लियर कर सकते हैं। एंड वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और साइड वाले बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कीजिए ताकि आप कोई अपडेट मिस ना करें। Infosys में होने जा रहा है walk in interview for multiple IT skills. आपका एक्सपीरियंस दो साल से लेकर चार साल के बीच होना चाहिए। लोकेशन इसका हैदराबाद, ठीक है। यहाँ पर हायर कर रहे हैं मल्टीपल रोल्स के लिए for SAP, ABAP, Java, SQL, Unix, इतनी सारी रोल्स के लिए यहाँ पर हायरिंग चल रही है, ठीक है। यहाँ पर फ्रेशर्स के लिए राइट now hiring नहीं चल रही है, ठीक है। यहाँ पर अप्लाई करने के लिए आपका कम्युनिकेशन इंग्लिश में एक्सेलेंट होना चाहिए, कोई एक रोल में आपको मिनिमम दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। यहाँ पर अप्लाई करने का लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। जब आप लिंक पे क्लिक करोगे आपके सामने को जिस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका वॉक इन होने जा रहा है टेंथ फरवरी टेन थर्टी ए एम से लेके ट्वेल्व थर्टी पी एम तक। जब आप नीचे जाओगे यहाँ पर मेंशन्ड है सैप अब आपका जॉब डिस्क्रिप्शन, ठीक है, फॉर जावा यहाँ पर उसका सारा जॉब डिस्क्रिप्शन है, एसक्यूएल का जॉब डिस्क्रिप्शन है, यूनिक्स का जॉब डिस्क्रिप्शन है, जावा फुल स्टैक का यहाँ पर जॉब डिस्क्रिप्शन है, ठीक है। जो भी रिक्वायरमेंट आपकी प्रोफाइल से मैच करती है उस हिसाब से आपका सीवी अपडेट कर कर यहाँ पर वॉक इन कीजिए। वॉक इन करने के टाइम पे यहाँ पर आपको कुछ डॉक्यूमेंट्स कैरी करने हैं, ठीक है। अगर आपने second dose of vaccination certificate आपके पास नहीं है, आप यहाँ पर वॉक इन नहीं कर सकते। अगर आपके पास बस एक वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट है तो यहाँ पर आपको आरटीपीसीआर की रिपोर्ट कैरी करनी पड़ेगी, ठीक है। यहाँ पर आपको मास्क, कोविड के सारे प्रोटोकॉल्स यहाँ पर आपको फॉलो करने हैं, ठीक है। यहाँ पर आपको दो रेज्यूम्स कैरी करने हैं, सारे government ID proof, PAN card, Aadhaar card, कोई दो गवर्नमेंट आईडी प्रूफ यहाँ पर आपको कैरी करने हैं, सारे ओरिजिनल एजुकेशन डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर आपको कैरी करने हैं। वॉक इन करने का वॉक इन एड्रेस यहाँ पर है। वॉक इन करने के टाइम पे इस जॉब पोस्टिंग का प्रिंट आउट भी लेकर जाइए, वरना आपको अंदर अलाउ नहीं करेंगे। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा लाइक कीजिए, आपके फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, आप मुझे सपोर्ट भी कर सकते हो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर कर। अल्लाह हाफिज़।